ये, कम ओन, वेलकम टू दे टेंथ सीरीज अफ दे मोटिवेशन की आग फिर सोचा कि स्टॉक मार्केट में कुछ करू और उसमें भी कुछ खास नहीं हुआ इंस्टा फेस्बुक पर मीमी स्पेज बनाएं और उसमें भी कुछ खास नहीं हुआ एक के बाद एक रिजेक्शन एक के बाद एक फेलियर्स अब करू तो करू क्या तो यार आकिर काम्याभी का सिक्रेट क्या है तो मैं तो सबको यही बोलूँगा कि कंसिस्टेंसी दोस्तो मैं अपने लाइफ में ये तो समझ गया हूँ कि अगर मैं हर काम को कंसिस्टेंसी से करूगा तो सच में उसमें कुछ अचीव कर सकता हूँ तो यार मैंने मेरा करियर कराटे और other sports से start किया और उसमें मैं और जाधा अच्छा नहीं कर पाया जितना मैं कर सकता था फिर यार पता नहीं मुझे singing का शौक पड़ गया एक दो महीणे लगातार singing पे ज्यान दिया पर यार उसमें भी कुछ खास response नहीं आया फिर मैंने network marketing में कदम रखा, affiliate marketing में कदम रखा और उसमें भी लोगों के ना सुनने को मिला, पर यार वो कहते हैं ना कि हर इंसान के life में एक turn point आता है, हर इंसान के life में एक mentor, एक guru आता है, तो यार ये turn मेरे life में भी आया, singing के लिए मैंने विशाल सर को follow किया, उनकी पूरी autobiographies पड़ी, खुद को motivate रखने के लिए, संदीप मैशवरी और विवेक बिंदर सर्स के वीडियो देखे, और यार network marketing में जगव बनाने के लिए, मैंने upnallers को follow किया, बड़े बड़े leaders को follow किया, और तो और हाली में मैंने अभी YouTube channel चालू किया है, जिसमें कुछ खास response तो नहीं आया, 8-9 मैने से लगातार वीडियो बना रहो, और consistency से बनाते रहोंगा, जब तक मुझे इसमें success नहीं मिल जाती, और इन सब लोगों ने, इन सारे leaders ने एक ही बात कही है consistency, आपके life में consistency होना बहुत important है, और या मैंने तो अपनी life में consistency से काम करना चालू कर दिया है तो आप भी चालू कर दो, और आप लोगों के लिए एक good news है दोस्तों, कि मैंने Instagram पे एक page बनाया है, motivation की आग, तो मैंने description भी link दे दिया है, तो जाके follow करो, और ये channel पे वीडियो आती रहेगी, तो चैनल को भी subscribe करो और आज का वीडियो end होता है, goodbye